दोस्तों आज का वीडियो बहुत ही ज़्यादा खास है क्योंकि आज की इस वीडियो में मैं आपको पूरा डिटेल देने वाला हूं। HDFC bank से अगर आप home loan लेना चाहते हैं तो आखिर कितना प्रतिशत इंटरेस्ट रेट लगेगा, कौन-कौन यहां से home loan ले सकता है, यानी कौन-कौन एलिजिबल है, यानी पूरा डिटेल बताऊंगा। तो प्लीज़ इस वीडियो को लास्ट तक देखिए। चलिए जान लेते हैं। दोस्तों देख सकते हैं मैं आ चुका हूं बैंक बाजार डॉट कॉम के वेबसाइट पे। इसी वेबसाइट के माध्यम से मैं आपको सारा डिटेल बताऊँगा, तो प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं इंटरेस्ट रेट का, उसके बाद बात करेंगे कि आखिर कौन-कौन यहाँ से लोन ले सकता है, यानी कौन-कौन एलिजिबल है, किसको लोन मिलेगा। तो अप्लाई करने से पहले जानना बहुत ज़रूरी होता है, तो चलिए जान लेते हैं। सबसे पहले हम इंटरेस्ट रेट। इंटरेस्ट रेट में यहाँ पे देख सकते हैं वुमेन को यानी लेडीज़ को यहाँ पे बेनिफिट दिया गया है, यानी उनको बहुत ही कम इंटरेस्ट रेट पे यहाँ पे लोन मिलेगा। सबसे पहले बात करें वुमेन का ही, यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे किसको कितने रुपए से कितने रुपए तक और यहाँ पे इंटरेस्ट रेट दिया हुआ है। हम डिटेल में बात करेंगे, टेंशन मत लीजिए। सबसे पहले बात करें अगर आप वुमेन के नाम से कि किसी लेडीज़ के नाम से 30 लाख तक लोन लेते हैं तो आपको यहाँ पे आठ पॉइंट पंचानवे से नौ पॉइंट पंचा पैंतालीस प्रतिशत तक इंटरेस्ट रेट आपको देना पड़ेगा। वहीं बात करें अगर वुमेन नहीं, वुमेन के अलावा मेन के नाम से किसी के नाम से लेना चाहते हैं 30 लाख तक, तो 9% से लेके साढ़े नौ प्रतिशत तक आपको देना पड़ेगा। यानी देख सकते हैं डिफरेंस है, वुमेन के नाम से यानी अपनी वाइफ के नाम से, मम्मी के नाम से यानी लेडीज़ के नाम से ले रहे हैं तो कम इंटरेस्ट रेट लग रहा है। वहीं बात करें अगर आप किसी लेडीज़ के नाम से लेते हैं 30 लाख से 75 लाख तक, तो आप तो नौ पॉइंट बीस से लेके सात पॉइंट सत्तर प्रतिशत तक इंटरेस्ट रेट लगेगा। वहीं बात करें यहाँ पे लेडीज़ के अलावा किसी और के नाम पे लेते हैं 30 लाख से 75 लाख तक, तो नौ पॉइंट पच्चीस से लेके नौ पॉइंट पचहत्तर प्रतिशत तक आपका इंटरेस्ट रेट लगेगा। वहीं बात करें यहाँ पे 75 लाख से ऊपर का लोन लेते हैं वुमेन यानी लेडीज़ के नाम पे, तो नौ पॉइंट तीस से लेके नौ पॉइंट अस्सी प्रतिशत तक इंटरेस्ट रेट लगेगा। वहीं बात करें अदर्स यानी वुमेन के अलावा लेडीज़ के अलावा किसी के नाम से लेते हैं तो नौ पॉइंट पैंतीस से लेके नौ पॉइंट पचासी प्रतिशत तक इंटरेस्ट रेट आपका लगेगा, जो कि बहुत ही कम है। अगर देखा जाए तो महीने का 1% से भी कम है, चाहे वो लेडीज़ के नाम से ले या फिर जेंट्स के नाम पे, बिल्कुल 1% से भी कम आपका लगेगा मंथली इंटरेस्ट रेट। तो अब हम बात कर लेते हैं कि आखिर यहाँ से कौन-कौन लोन ले सकता है, यानी कौन-कौन एलिजिबल है। देख सकते हैं यहाँ पे सैलरीड के लिए दिया हुआ है, सेल्फ एम्प्लॉयड के लिए दिया हुआ है, यानी अगर आप कहीं जॉब करते हैं सैलरी आती है उसके लिए भी है, और या फिर आपका कोई दुकान है, शॉप है, बिजनेस है, उसके लिए भी यहाँ पे दिया हुआ है। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं एज का। तो अगर आप सैलरीड हैं, कहीं काम करते हैं, तो 21 से 65 साल के बीच में ही आपकी उम्र होनी चाहिए। इससे ज़्यादा होगा तो आपको यहाँ पे लोन नहीं मिलेगा एच डी एफ सी से। वही बात करें बिजनेस भी हैं, दुकान चलाते हैं, कुछ भी करते हैं, तो उसमें भी आपका 21 से पैंसठ साठ उम्र साल उम्र होना ही चाहिए। अगर आप जॉब करते हैं तो आप कम से कम दस हज़ार रुपये मंथली कमाने वाले व्यक्ति होने चाहिए। उसके बाद बात करें अगर आप बिजनेस करते हैं तो यहाँ पे साल में आपको दो लाख रुपए का टर्नओवर होना चाहिए, यानी दो लाख रुपए कमाने वाले व्यक्ति होने चाहिए। उसके बाद नेशनलिटी में बात करें, इंडिया के आप नागरिक होने चाहिए, तभी आपको ये लोन मिलेगा। तो यही था दोस्तों इस वीडियो में, आपको सारा डिटेल पता चल गया होगा। फिर भी कोई डाउट है कुछ भी तो आप कमेंट सेक्शन में बताइए, मैं उसका जवाब जरूर दूंगा। अभी के लिए इतना ही। Thank you for watching.